बढ़ते और बात करते हैं godda में गर्मी के शुरू होते ही पानी की किल्लत, जैसा कि हर दिन देखने को मिलता है, हर गर्मी में देखने को मिलता है कि गर्मी शुरू हुई नहीं कि पानी की किल्लत लोगों को झेलनी पड़ती है। शहर के साथ कई गांव हैं जहां पानी की भारी किल्लत है। जिले के एक गांव में पानी के संकट पर किस तरीके से लोग परेशान हो रहे हैं और पानी की कितनी किल्लत है यहां पर, देखें इस रिपोर्ट में।
पानी की किल्लत से बेहाल हुए लोग, दो चापाकल के भरोसे है गांव, हजारों में है गांव की जनसंख्या। विभाग ने कहा नहीं है आवंटन। जरा इन चापाकलों पर नजर डालिए, ये सालों से ऐसे ही खराब पड़े हैं। गांव के अधिकतर चापाकलों का यही हाल है, केवल दो चापाकल ही काम कर रहे हैं। नतीजा, इस गांव के लोग दूर से साइकिल से पानी लाते हैं। पीने का पानी लाने के लिए सदर प्रखंड के पांडु बथान के लोग आज केवल दो चापाकलों पर ही आश्रित हैं। विभाग ये कहकर पल्ला झाड़ ले रहा है कि उसके पास तो आवंटन ही नहीं है।
मंडली
रोजे वह रंग जाना पड़ता।
हाँ, कल तल खराब हो जाए तो जाल लगे।
यहाँ द्वार कितना दिन से खराब है?
यहाँ तो ढेरे दिन से खराब, हाँ, 2-3 साल बुझे।
2 साल से खराब।
के गड़वा करे पैना महके बुझातो कि बीमार है।
नहीं, चापाकल कितना दिन से खराब है?
यह तो 4 महीना से।
विभाग से अभी स्वीकृति नहीं होने के कारण दिक्कत हो गया है और मटेरियल भी हम लोग के पास जो भी था वो भी अब लगभग अब ख़त्म होने जा रहा है। जैसे हम लोग चापाकल मरम्मती कार्य करवा रहे हैं, बहुत सारा कराए भी हैं और मरम्मती कार्य चल भी रहा है।
पदाधिकारी अपना पल्ला झाड़ लेते हैं, नेता सुनते नहीं। ऐसे में खामियाजा आम आदमी को ही भुगतना पड़ता है और उसका सालों से पानी के लिए भटकाव जारी है। godda से News11 Bharat के लिए नरेंद्र की रिपोर्ट।